हेलो फ्रेंड्स मैं हुए दॉक्टर मुरूश पडल और आप देख रहे होमियो मैजिक यूटूब चैनल होमियो मैजिक यूटूब चैनल में आप सबका बहुत बहुत सवागत है तो आईए फ्रेंड्स आज एक नहीं दिन एक नहीं टॉपिक आज का टॉपिक है हाइपोटेंशन लो ब्लेट प्रेशर तो फ्रेंड्स अब जानते हैं लो ब्लेट प्रेशर के क्या सिम्टम्स होते हैं क्या लख्षण होते हैं क्या होता है फ्रेंड्स जो अपनी नफ्स होते हैं काफी ज्यादा पतली हो जाती है धागे के जैसी और काफ हो सकते हैं कि हाइपो टेंशन के कारण हो सकते हैं क्या रिजन हो सकते हैं लो बीपी के क्या होता है अभी-कभी अपन जादा मानसिक परिश्राओं कर लेते हैं या मानसिक परेशानी के कारण या मानसिक सकान के कारण या ज्यादा खाना खाने के कारण भी हो सकता है, कबजे के कारण भी हो सकता है, इंडाजेशन के कारण भी हो सकता है, या अपन ज्यादा एलकोहल पी लेते हैं उसके कारण भी हो सकता है, या ज्यादा स्मोकिंग करने के कारण भी हो सकता है, लीवर फैलियर के वज़े से भी सकता है और यह कुछ का विप्सी और यह आसे हैं कुछ इस आपको लाजा लो धिंध नियुक्त की बात नहीं है मैं कुछ याशी ओमोपेतिक मैडिसन लिए आपके लोग के लिए काफी जादा डिक्टिफ होगी तो फ्रेंड्स अपनी फैली मेडेसिंस आती है कोनियम मेड 200 यह मेडेसिंस बहुत ही ज्यादा एफेक्टिव आनी जाती है लो वीपी के लिए ब्रेद वरस्ता में खून की कमी के कारण काफी जादा वीखनेस आती है जिसकी कारण ग्लेट स्टर्कुलेशन अपने सिर में प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता है जिसके कारण काफी जादा आपको चक्कर भी आते है और आपके ग्लेंट सूपने के कारण आप में सारे एक काफी ज़्यादा कम हो जाती है जिसकी वेज़े से आपको फोच ज़्यादा वीकनेस आती है और आपको लो बीपी की सिकायद भी हमेशा बनी रहती है तो इस मैडिसेंस की आपको दस दस पूंद एक चमश पूंकने पानी के सांद दिन में तीन बार लेना है तो फ्रेंड्स अब अपनी दूसी मैडिसेंस आती है डिगेट एलिस ठटी यह मैडिसेंस भी बहुत ज्यादा एफेक्टिव मानी जाती है लो बीपी के लिए अगर आपकी नर्फ काफी ज्यादा वीकनेस हो जिसके कारण आपकी नर्फ बहुत ही धीमी चलती हो आपकी बॉड़ि में कहीं इन तीन मूद अपनी जुवान पर ठपकानी है दिन में तीन बार तो फ्रेंड सब अपनी तीसी मैडिसेंस आती है जलसी में हम ठटी यह मैडिसेंस बहुत ही ज्यादा एफेक्टिव मानी जाती है लो बीपी के लिए एकदम से चक्कर उठना सेर और आपकी आँखों की पल इसी हरकत पे आपकी नारी का काफी जादा तेज हो जाना अगर आपको यह सब लक्षण है तो आप जलसी में ठटी की तीन-ठीन मून अपनी जबान पर टपकाना है दिन में चार बार इससे आपकी लो बीपी की समस्या काफी हर्द तक कम हो जाएगी तो फ्रेंड सब अपन मेडिसंस की 10-10 वून दो चमच कुंगरे पानी के सांथ दिन में तीन बार देने से यह मेडिसंस के लिए काफी जयादा अपनी लाश्ट मेडिसंस आती है प्रेटे गस्क्यों यह मेडिसंस हाइग बिलेड प्रेशर और लो बिलेड प्रेशर दोनों कंडिसंस में आप ले स की अपना असर दिखाना शुरूप करती है तो फ्रेंड्स यह थी कुछ होमोपेथिक मेडिसेंस लो बीपी से रिलेटेड हाइपो टेंजन से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट वक्स में कमेंट कर सकते हैं मैं आपके डाउट क्लियर करने की को करूंगा और मेडिसेंस लेने से पहले एक बाद अपने नजदी के होपेथिक डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें उसके बाद में ही मेडिसेंस लें और यह वीडियो उन लोगों तक जरूर शेयर करें जो लो भीपी से काफी जादा परेशान रहते हैं मैं ऐसी नॉलिजवल रही है तब तक के लिए श्टे से फेंड श्टे हल्दी जैसरी राम